हेलो बच्चों, आपका हमारे YouTube channel ideal Dev class में स्वागत है। आइए आज हम ऐटग्रेडअभ्यासपुस्तिका सामाजिकविज्ञान कक्षा 6वीं का अध्ययन करेंगे। देखते हैं बच्चों इसका अनुक्रमणिक अनुक्रमणिका इसमें दिया हुआ है आपका, ये एक प्रकार से सिलेबस है इतिहास का। देखते हैं पहला है क्या, कब, कहाँ और कैसे, पहला पाठ है। दूसरा पाठ है आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादक तक उत्पादन तक। तीसरा है आरंभिक नगर। चौथा है सॉरी पांचवा पाठ है आपका राज्य राजा और प्राचीन गणराज्य। छठवां पाठ है नए प्रश्न नए विचार। सातवां पाठ है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। दसवां अध्याय है आपका नए साम्राज्य और राज्य। ठीक है, आपका ये सिलेबस है। आज हम पहला अध्याय पढ़ेंगे और उसके प्रश्नों को हल करेंगे। ठीक है बच्चों, देखते हैं अध्याय पहला, क्या, कब, कहाँ और कैसे। आइए इसका पहला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न पहला है, अतीत के बारे में हम कैसे जान सकते हैं। अतीत मतलब जो बीता हुआ समय होता है उसे अतीत कहते हैं। इसका उत्तर है बच्चों, देखिए अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है। हम चाहें तो अतीत के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं। देखते हैं कैसे जानेंगे। जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। यह आखेट हम आखेटों, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों आदि आदि प्रकारों से जान सकते हैं। मतलब इनके माध्यम से हम ये पता लगा सकते हैं कि पहले के लोग कैसे रहते थे। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक पहला कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक दूसरे की तरफ। हमें वर्तमान की घटनाओं की जानकारी किन किन साधनों से प्राप्त होती है। मतलब हमारे समय में कहाँ क्या चल रहा है इसके हम सभी जगह पता तो नहीं लगा सकते, तो उसके लिए हम ये कहाँ कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं इसके बारे में बताया। तो इसका उत्तर है बच्चों, हमें वर्तमान की घटनाओं की जानकारी रेडियो, टेलीविज़न मतलब टीवी जो हम देखते हैं अपने घरों में, उसमें समाचार आते हैं, उससे पता चल जाता है कि कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ बाढ़ आई, कहाँ भूकंप आया, कहाँ क्या हो रहा है, इसकी जानकारी हम घर बैठे देख सकते हैं। अखबार जो हमारे घरों पे आते हैं, अखबार, न्यूज़पेपर, मोबाइल आदि साधनों से प्राप्त हो सकती है। ठीक है बच्चों, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक दूसरा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक तीसरे की तरफ। पांडुलिपि से क्या आशय है? प्राचीन काल में पांडुलिपि किस प्रकार लिखी जाती थी? अगर आपको इसका और अधिक डिटेल चाहिए तो आप अपने इतिहास की पुस्तक पृष्ठ प्रश्न क्रमांक सॉरी पृष्ठ क्रमांक चार से इसका उत्तर खोजकर लिख सकते हैं। देखिए इसका उत्तर क्या है। अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ये पुस्तकें हाथ से लिखी जाती थी, मतलब पांडुलिपि का अर्थ क्या होता है, हाथ से लिखी गई जानकारी, है ना। पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती जाती हैं। ये पांडुलिपियां प्रायः ताड़ पत्रों, मतलब ताड़ पत्रों मतलब एक वृक्ष होता था उसकी, मतलब वो उसके पेड़ के पत्ते, मतलब ताड़ पत्रों अथवा पेड़ की छाल से विशेष तरीके से, मतलब उसको बहुत विशेष तरीके से तैयार किया जाता था, तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती हैं। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक तीसरा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक चौथे की तरफ। शिलालेख एवं अभिलेख में क्या अंतर है? शिलालेख मतलब जो पत्थरों पे लिखा जाता है, है ना। इसका उत्तर देखते हैं। शिलालेख केवल पत्थरों पर, पत्थरों अथवा पर अंकित चिन्ह या लिखाई को कहते हैं। पत्थरों पर जो लिखा जाता है उसे शिलालेख कहते हैं। उद्देश्य दोनों का लगभग वही होता होता है। अभिलेख कागज पर लिखे जाते हैं, लिखे जाते थे और शिलालेख पत्थरों पर, मतलब दोनों का मतलब एक ही होता है, सिर्फ मतलब शिलालेख पत्थरों पर लिखा जाता था और अभिलेख कागजों पर लिखा जाता है। ठीक है, आपका यहाँ पर प्रश्न क्रमांक चौथा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच की तरफ। देखते हैं बच्चों प्रश्न क्रमांक पाँच क्या कह रहा है। प्रश्न क्रमांक पाँच कह रहा है, प्राचीन काल में लोग यात्रा किस प्रकार व क्यों करते थे? प्राचीन काल में लोग यात्रा किस प्रकार व क्यों करते थे? उत्तर है इसका स्थानांतरण, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। स्थानांतरण प्राचीन काल में यात्रा करने का प्रथम कारण था। अतः ज्ञान अर्जन हेतु अनेक यात्राएं की जाती थी। मतलब ज्ञान अर्जित करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान में पहले भी जाना पड़ता था और आज के समय में भी जाना पड़ता है, जाती थी। किंतु व्यापार परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो यात्राओं का सबसे प्रमुख कारण व्यापार ही था। प्राचीन काल में व्यापार एवं व्यापार मार्ग एक प्रकार से धमनी एवं शिराएं थी। मतलब जैसे हमारे शरीर के लिए धमनियाँ बहुत महत्वपूर्ण होती, वैसे मार्ग में सड़क का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। मतलब व्यापार करने के लिए सड़क अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक छठवां सॉरी पांचवा कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक छः की तरफ। सहायक नदी किसे कहते हैं? गंगा की सहायक नदियों के नाम लिखिए। ठीक है, अगर आपको इसका और अधिक जानकारी चाहिए तो आप अपने इतिहास की बुक के प्रश्न पृष्ठ क्रमांक तीन से इसका उत्तर खोज सकते हैं और लिख भी सकते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ इसका उत्तर देखते हैं। सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है। गंगा की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं देखते हैं। गंगा की सहायक नदियाँ यमुना, सोन, चंबल आदि। जैसे यमुना नदी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में और उत्तर उत्तर प्रदेश में है और दिल्ली के पास में है, है ना। और जो आगरा है यमुना नदी के पास में है। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं जैसे चंबल नदी के बारे में, चंबल नदी चंबल नदी पर गांधी सागर बांध बना है। ठीक है, सोन नदी का पुराना नाम संभवतः सोन था और उसका नया नाम सोन नदी रख दिया गया है। ठीक है बच्चों, और गंगा उत्तर भारत के मैदान की विशाल नदी है और भारत की सबसे पवित्र नदी भी मानी जाती है। आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक छठवां कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक सात की तरफ। पुरातात्विक पुरातात्विद किसे कहते हैं? वे किन चीज़ों का अध्ययन करते हैं? देखते हैं उत्तर इसका बच्चों। कई वस्तुएं अतीत में बनी हैं और प्रयोग में लाई गई, मतलब कई वस्तुएं ऐसी हैं जो बहुत पुराने समय में बनी हुई हैं और उपयोग में भी लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति पुरातत्व पुरातत्वविद कहलाता है। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। ठीक है, यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक सातवां कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की तरफ। देखते हैं बच्चों प्रश्न क्रमांक आठ क्या कह रहा है। प्रश्न क्रमांक आठ है, इतिहासकार किसे कहते हैं? वे किन बातों का अध्ययन करते हैं? प्रश्न है, इतिहासकार किसे कहते हैं? वे किन बातों का अध्ययन करते हैं? तो इसका उत्तर है, पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें कहा जाता है जो अतीत का अध्ययन करते हैं, मतलब पुरानी चीज़ों का अध्ययन करते हैं, मतलब पहले के लोग कैसे रहते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, अपना भोजन कैसे बनाते थे, कई इमारतों के बारे में बताते हैं। इन सब चीज़ों का अध्ययन ही मतलब अध्ययन करने वाला व्यक्ति इतिहासकार कहलाता है। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक आठ कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ। प्रश्न क्रमांक नौ है, कॉमन एरा तथा बिफोर कॉमन एरा से क्या आशय है, लिखिए। अगर आपको इसका और अधिक डिटेल पढ़ना है, समझना है, जानना है तो आप अपने इतिहास की पृष्ठ मतलब इतिहास की जो बुक है उसके प्रश्न पृष्ठ आठ पर आप इसका उत्तर और अच्छे से देख सकते हैं। इसका उत्तर है, ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से समय की गणना में ईस्वी यानी ए डी का प्रयोग किया जाता है। कभी-कभी ए डी के स्थान पर सी ई का प्रयोग होता है। सी ई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एस कहलाता है। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक नौ कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक दस की तरफ, जो आपका इस अध्याय का सबसे आखिरी प्रश्न है बच्चों। देखते हैं प्रश्न क्रमांक क्या कह रहा है। प्रश्न क्रमांक दस है, दिए गए रेखा मानचित्र में निम, निम्नांकित को दर्शाइए। पहला, गंगा नदी को दिखाना है हमें नक्शे में और उनकी सहायक नदियों सहित। दूसरा, ब्रह्मपुत्र नदी। तीसरा, पूर्व व पश्चिमी घाट। चौथा, सतपुड़ा व विंध्याचल पहाड़ियाँ। पांचवा, थार मरुस्थल। चौथा, गारो पहाड़ियाँ। ठीक है, यहाँ देखते हैं अपने नक्शे को, जो अपने भारत का नक्शा है। आप सभी को पता होगा कि ये भारत का नक्शा है, नहीं होगा तो देखिए यहाँ। ठीक है बच्चों, ये मतलब पूर्व दिशा हो गई, ये पश्चिमी दिशा हो गई, ये उत्तर दिशा हो गई और ये दक्षिण दिशा हो गई। ठीक है, देखिए बच्चों, ये गंगा नदी, गंगा नदी उत्तर में है। यहाँ पर आपको कभी आप देखना आगे मैप में भी यहाँ नेपाल आएगा, ये गंगा नदी है और यहाँ ऊपर में जम्मू कश्मीर भी है। ठीक है, ये गंगा नदी है। गंगा नदी गंगोत्री हिमनद से निकली है। 2008 में इसे राष्ट्रीय नदी का भी दर्जा दे दिया गया। तीसरे मतलब भारत का सबसे बड़ा उपवाह तंत्र निर्मित करती है गंगा नदी। ठीक है, और इस सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? गंगा नदी की सहायक नदी है गोमती, यमुना, सोन नदी और ना रामगंगा। ठीक है बच्चों, हम मतलब गंगा नदी के और भी पॉइंट जाने। ठीक है, अब दूसरा दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है मैप में? दूसरा पॉइंट है ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में जानना है, है ना। ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ है? देखिए ब्रह्मपुत्र नदी ये है। ठीक है बच्चों, ब्रह्मपुत्र नदी मानसरोवर झील के पास कैलाश श्रेणी से निकली है। तिब्बत में इसे सांगपो व बांग, बांग्लादेश में जम्मू नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब देखते हैं तीसरा पॉइंट मैप में क्या है, पूर्वी घाट। पूर्वी घाट कहाँ है? देखिए बच्चों, पूर्वी घाट ये है, दिख रहा है आपको मैप में पूर्वी घाट।
यह घाट उड़ीसा से लेकर तमिलनाडु राज्य तक विस्तृत है, मतलब फैला हुआ है। यहाँ पर आएगा आपका इधर तमिलनाडु राज्य। ठीक है बच्चों, देखते हैं आगे पश्चिमी घाट। ये पश्चिमी घाट है ये, और आपको पता होगा ये श्रीलंका है, ये पश्चिमी घाट है। यहीं आसपास केरल भी दर्शाता है। पश्चिमी घाट इसे सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है और इसका विस्तार गुजरात, गुजरात राज्य से लेकर तमिलनाडु, केरल, केरल राज्य तक फैला हुआ है। ठीक है, अगला देखते हैं आपके मैप में क्या पूछा है। सतपुड़ा, सतपुड़ा पहाड़ियाँ। ठीक है, ये हैं सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, ये दिख रहा है आपको। तो सतपुड़ा की पहाड़ियाँ ये हैं। तो इन पहाड़ियों का विस्तार गुजरात से लेकर छोटा नागपुर के पठार तक है। इसकी सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ है जो महादेव पर्वत पर स्थित है। आ, मतलब इसकी जो धूपगढ़ मतलब इसकी सर्वोच्च चोटी है जो महादेव पर्वत पर स्थित है। ठीक है, अब इस देखते हैं आपके नक्शे में अगला पॉइंट क्या पूछा है। विंध्याचल पहाड़ियाँ। विंध्याचल पहाड़ियाँ कहाँ हैं? ये हैं विंध्याचल पहाड़ियाँ। इन पहाड़ियों का विस्तार भी गुजरात से लेकर दक्षिण सॉरी छत्तीसगढ़ तक है। इन पहाड़ियों का विस्तार भी गुजरात से लेकर छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ तक है। यहाँ पर, यहाँ कहीं गुजरात है इधर। यह पवित्र यह पर्वत श्रेणी उत्तर भारत व प्रायद्वीपीय भारत की महत्वपूर्ण जल विभाजक है। ठीक है, देखते हैं आपका अगला पॉइंट क्या पूछा है। थार का मरुस्थल। थार का मरुस्थल, थार का मरुस्थल कहाँ है बच्चों? ये थार का मरुस्थल राजस्थान में है, यहाँ राजस्थान है। ठीक है, थार का मरुस्थल यह राजस्थान राज्य में स्थित है। यह मरुस्थल खनिज तेल, जिप्सम और नमक के भंडार की दृष्टि से भारत का महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जाता है। ठीक है, देखते हैं मैप के हिसाब से आपका अगला पॉइंट क्या पूछा है। गारो पहाड़ियाँ। गारो पहाड़ियाँ कहाँ हैं देखते हैं। ये है, आपको दिख, दिखाई दी गारो पहाड़ियाँ। ये गारो पहाड़ियाँ यह मेघालय राज्य में स्थित है। इन पहाड़ियों में अत्यधिक जैव विविधता पाई जाती हैं। ठीक है, आपका यहाँ जो पॉइंट दिए हुए थे हमने आपको सभी चीज़ें यहाँ समझा दी हैं। ये देखो यमुना नदी है, ये चंबल नदी है। ठीक है, जो गांधी सागर बांध बना है चंबल नदी पर। ये बेतवा नदी है, ये सोन नदी है, ये किसकी? गंगा नदी की सहायक नदियाँ हैं। ठीक है बच्चों, देखते हैं आप एक नज़र और इसका हम आपको मुख्य पॉइंट बता देते हैं। गंगा नदी गंगोत्री हिम नदी से निकली है।
निकलती है। 2000 2008 में इसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया। भारत का सबसे बड़ा बड़ा अपवाह तंत्र भी मतलब निर्मित करती है ये नदी। सहायक नदियाँ रामगंगा, गोमती, यमुना, सोन नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। मानसरोवर झील के पास से कैलाश श्रेणी से निकली है। तिब्बत में इसे सांगपो व बांग्लादेश में जमुना नाम से इसका, बांग्लादेश में जब ये जा बहती बह के जाती है तो इसका यहाँ नाम चेंज कर दिया गया, तो क्या रख दिया गया इसका? जमुना नदी, जमुना नाम से जानते हैं। पूर्वी घाट, यह घाट उड़ीसा से लेकर तमिलनाडु राज्य तक फैला हुआ है। पश्चिमी घाट, इसे सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। इसका विस्तृत इसका विस्तार गुजरात राज्य से लेकर तमिलनाडु, केरल राज्य तक फैला हुआ है। ठीक है, सतपुड़ा पहाड़ियाँ, इन पहाड़ सतपुड़ा के घने जंगलों के बारे में आपको पता होगा। सतपुड़ा पहाड़ियाँ, इन पहाड़ियों का विस्तार गुजरात से लेकर छोटा नागपुर के पठार तक है। इसकी सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ है जो महादेव पर्वत पर स्थित है। विंध्याचल पहाड़ियाँ, विंध्याचल पहाड़ियाँ, इन पहाड़ियों का विस्तार भी गुजरात से लेकर छत्तीसगढ़ तक है। यह पर्वत श्रेणी उत्तर भारत व प्रायद्वीपीय भारत की महत्वपूर्ण जल विभाजक है। थार का मरुस्थल, यह मरुस्थल राजस्थान राज्य में स्थित है। यह मरुस्थल खनिज तेल, जिप्सम और नमक के भंडार की दृष्टि से भारत का महत्वपूर्ण क्षेत्र है। गारो पहाड़ियाँ, यह मेघालय राज्य में स्थित है। इन पहाड़ियों में अत्यधिक जैव विविधताएं पाई जाती हैं। ठीक है बच्चों, आपका यहाँ पहला अध्याय कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ठीक है, आपको अगले अध्याय में इसी तरह के वीडियो समझाएंगे। ठीक है बच्चों।